ने कहा कि मा तु यहां आकर बैट जा मैं तेरे शरीर के उपर ठंडा पानी डालती हूं कुमारन ने उस बूड़ी माई पर खुब सारा ठंडा पानी डाला और बोली हे मा मेरे घर में रात की बनी हुई रबडी रखी है थोड़ा दही भी है तू दही रबडी खा ले जब ने उस बूड़ी माई ने कहा कि रुग जा बेटी तू डर मत मैं भूत प्रेत नहीं हूं मैं शीतला देवी हूं मैं तो इस धरती पर देखने आई थी कि कौन मुझे मानता है कौन मेरी पूजा करता है इतना कहकर माता ने अपने हीरे जवाहरात के आभूशन पहने हुए स अपना असली रूप उसको दिखाया माता के दर्शन कर कुमहारन सोचने लगी कि अब मैं गरीब इस माता को कहा बिठाओं तब माता बोली हे बेटी तो किस सोच में पढ़ गई है तब उस कुमहारन ने हाथ जोड़कर आँखों में आसु बहते हुए कहा हे मा मेरे घर में तो चारो तरफ दर्शन है मैं आपको कहां बिठाओं मेरे घर में ना तो चौकी है ना ही आसन तब शीतला माता प्रसन होकर उस कुमहारन की घर पर खड़े हुए एक गधे पर बैठ गई और हाथ में जाड़ू दूसरे हाथ में डलिया लेकर उस कुमहारन की घर की दर्शन को जाड़ कर उस डलिया में भर कर फेग दिया उस कुमहारन से कहा कि बेटी मैं तेरी सच्ची भक्ती से प्रसन हूँ अब तुझे जो भी चाहिए मुझसे वर्दान मांग ले कुमहारन ने हाथ जोड़कर कहा कि माता आप इसी गाउं में स्थापित होकर यही रहो और जिस की पूजा को जरूर स्वीकार करना नारी जाती का अखंड सुहाग रखना उसकी गोध हमेशा भरी रखना साथ ही जो पुरुष शीतला सप्तमी को नाई के हां बाल ना कटवाए धोवी को कपड़े ना धुलाए और पुरुष भी आप पर ठंडा जल चढ़ाए नारील का पूल चढ़ाए तो आप उसके धंडे और व्यापार में कभी दरदता ना आने देना तब माता ने तथास्तु कहा और उस कुमहारन को वरदान दिया और ये कहा कि मेरी पूजा का मुख्य अधिकार इस धर्ती पर सिर्फ कुमहार जाती का होगा उसी दिन से डुंगरी की दरदता का नाश होने के लिए शीतला माता से सभी लोग मनोकामना करें और शीतला माता से मनोकामना में मांगें कि आपकी दरदता दूर हो जाए दोस्तों अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें देखते रहिए रहसी मैक्स